व्लॉग की शुरुआत हो रही है भरवा भिंडी से। आपको तो पता ही है कल मैं काट रही थी ना, तो आज फिर मैंने यही सुबह सुबह बना ली है। पूरी तैयारी थी, बस छौंकना ही था, तो फटाफट से ये बन गई, पराठे बन गए, बच्चों को टिफ़िन दे चुकी हूँ और वो जा भी चुके हैं। और यहाँ मैंने ले लिया है अपना पहला ग्लास पानी का। अब इसको पिए हुए भी टाइम हो गया था, फिर मैंने ये दूसरा ग्लास बना लिया शहद और नींबू का, और साथ ही वहाँ दूध भी उबल रहा है। आज इंडक्शन में नहीं उबाल रही हूँ, ऐसा था कि आज है ना लाइट देखिए उबल गई <laughs> एकदम गिरने वाला ही था, तो लाइट नहीं है आज, पता नहीं छः बजे से ही गायब थी लाइट, तो वही है। तो खैर हमें तो बिना लाइट के आदत ही हो गई है, इन्वर्टर में जी लेते हैं हम लोग। वही नींबू बचा था तो फिर वही नींबू को मैंने अपने फेस पे लगा लिया। फिर आज मैंने सोचा शहद लगा लेती हूँ, तो नींबू लगाया पहले ये छिलका, उसके बाद फिर ये शहद लगा लिया। कल जो मैं पॉट लाई थी ना, आपने देखी थी वो रंग बिरंगे वाले हैंगिंग वाले, तो उसको आज करने का सोच रही हूँ। घर में अभी मैंने पूरा काम कर लिया, झाड़ू पोछा वगैरह सब हो चुका है। तो फिर मैंने सोचा कि इन गमलों में नीचे छेद नहीं है, तो मैं ना मोमबत्ती से, ये देखिए इसीलिए नीचे से काले काले हो रहे हैं, मोमबत्ती से थोड़ा सा ना छेद कर रही थी, उस कील को गर्म करके फिर ऐसे कर रही थी, तो बड़ी स्ट्रगल सी थी। तो ये बोले लाओ मेरे को दो, ये इससे मैं करता हूँ। तो इन्होंने ये ड्रिल मशीन से है ना अंदर एकदम, मतलब दो मिनट का काम था उनका, तो फटाफट से उन्होंने सब में छेद कर दिए। वैसे तो गमले वाले भी कर देते हैं, पर मैं उनसे कराना कल भूल गई थी। तो खैर ये अब इनमें छेद हो गया है। फिर ये मट्टी में मैंने थोड़ी सी, ये मेरे पास खाद रखी थी, यही जो लेकर के आए थे ना वहाँ पर हमारे प्लॉट पे, वहाँ पर पौधे लगाए थे, तो वहाँ डालने के लिए, तो एक पैकेट अभी उसमें से बचा हुआ है यही, तो वही मैंने यहाँ इस मिट्टी में मिला लिया है। और फिर अपने गमलों में ये थोड़ा सा दिया रख के फिर ये मिट्टी इसमें भर दी है। इस मिट्टी में वैसे तो है ना थोड़ा सा गोबर की खाद भी मिली हुई है, और बाकी मैंने आज ये वाली मार्केट वाली वाली खाद भी इसमें डाल दी है। और वैसे तो मैं पौधे ऐसे वाले लगाऊंगी जैसे जेड प्लांट टाइप के और वो नौ गुजिया टाइप के, तो वो तो इजीली लग ही जाते हैं, उन्हें इतने मतलब खाद वाद की इतनी ज़रूरत भी नहीं होती, वो नॉर्मल में भी लग जाते हैं। तो यही मेरा जेड प्लांट काफ़ी एक पॉट में ना काफ़ी बड़ा हो गया था, तो वही मैं उसमें से काट काट के इसमें लगाऊंगी। और ये नौ गुजिया का आगे ब्लू वाले गमले में रखा है, लाइट ब्लू वाले में, तो इसको भी काट के उन्हीं में लगाऊंगी। मतलब कि मैंने जुगाड़ से <laughs> बिना कोई ज़्यादा और खर्चे करे, पौधों में फ़िलहाल कोई खर्चा नहीं करा है, इसी से फिर मैंने इन सब में ये प्लांटिंग कर दी है। अब पूरे में सब में लग गए हैं, एक इधर एक इधर। धूप से भी है ना चटक जाते हैं। अभी मैंने देखा तो एक गमला थोड़ा सा चटक गया था, तो उसको भी मैंने अपने पीछे की तरफ लगा दिया है। लेकिन यहाँ अब पूरा भर गया है तो अब काफ़ी अच्छा लग रहा है। और थोड़े दिन में अभी बरसात का मौसम थोड़ा बहुत तो चल ही रहा है, जब तक सावन है तो उम्मीद है कि तब तक ये और अच्छे से मतलब लग जाएंगे।
तो ये मेरा बड़ा काम हो गया है नहाने वहाने से पहले। फिर ये करने के बाद है ना, फिर मैंने सोचा लाओ एक ड्रिंक और पी ली जाए, तो ये मैं ले आई हूँ अब साफ़ी का एक गिलास, तो अब मैं ये पीऊँगी।
स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे जिसका नाम है I am poornima। कैसे हैं आप सब? और मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अभी तक पूरा अच्छे से रूटीन फॉलो हो रहा है। और अब मैं यहाँ बना रही हूँ ये कोई मेथी अजवाइन वाला, वो वाला पानी बना रही हूँ। मैं ऐसा करती हूँ कि नेक्स्ट ड्रिंक है ना बनने रख देती हूँ, एक पी लेती हूँ उसके थोड़ी देर बाद ही, क्योंकि वो मुझे भूख का एहसास हो उससे पहले ही मुझे कुछ खाने पीने को मिल जाए, तो फिर उससे वाली है ना क्रेविंग वगैरह नहीं होती है। <laughs> ये एक सबसे बड़ा वो है। एक पीऊंगी, दूसरी है ना बनाने के लिए तैयारी रख दूंगी। तो इस समय देखिए नहा वहा चुकी हूँ तो भूख लगती है, अधिकतर लोगों को तो नहा के बहुत कस के भूख लगती है। तो और कुछ करूं उससे पहले है ना, सबसे पहले कुछ तैयार कर लेती हूँ अपने लिए। तो ग्यारह बज चुके हैं, ठीक ग्यारह ही बज रहे हैं इस समय। बस ये अभी थोड़ी गरम-गरम है इसलिए इसको इतनी जल्दी तो मैं नहीं पीऊँगी, तो मैं Exercise शुरू करती हूँ और बीच-बीच में पी करके फिर इसे ख़त्म करूँगी। कल संडे है, मुझे लगता है कल Exercise नहीं हो पाएगी, इसलिए आज कर लेती हूँ। एक फ्राइडे का गैप हो गया, अब एक संडे का गैप हो ही जाएगा, इसलिए आज करना Exercise बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं सोच रही हूँ यहीं टीवी में लगा के फटाफट से करती हूँ। आज ज़्यादा मतलब वो करने का मन नहीं कर रहा है कि ऊपर जाऊँ और वो सब करूँ। और कपड़े भी चेंज करने हैं, सबसे बड़ी बात है। आज मैंने ये पहन लिए फ्रॉक, अब इसमें तो Exercise होने से रही। <laughs>
आज जो मैं वर्कआउट कर रही हूँ ना, वो सारा खड़े होकर करने वाला वर्कआउट है, तो यही कर रही हूँ। और है ना, मुझे ऐसा लग रहा है कि तोंद जो है ना मेरी पहले से थोड़ी सी कम हो गई है। वर्कआउट का इतना जल्दी असर देखने को तो नहीं मिलता है, लेकिन हाँ अब करते हुए मुझे लगता है कई दिन तो हो गए हैं, तो ऐसा मतलब थोड़ा फ़र्क लगता है कि हाँ पेट थोड़ा सा मेरा पहले से कम हो गया है। जो पहले एकदम तन्नाता हुआ रहता था, आगे निकला हुआ सा, अब थोड़ा सा अंदर रहता है। निकला तो खैर अभी भी है, ऐसा मैं नहीं कहूँगी कि भाई बिल्कुल नहीं निकला है, निकला तो है, लेकिन हाँ पहले से थोड़ा सा कम हो गया है। बस ये अनुभव हो रहा है। हाँ बाकी देखो अभी तो मेरे को आदत हो गई है इसलिए और ही कर लेती हूँ, अब जो हो जब होगा तब होगा। बस ये है कि एक Healthy lifestyle को मैंने पकड़ा हुआ है, अब इसका जो भी असर हो, जितने दिन में हो, वो एक देखने वाली बात है। क्योंकि अगर मैं यहाँ ये इन दिनों ये कर रही हूँ ना, तो ये सब मैं अपने जीवन में इतना लग करके ये सब पहली बार ही कर रही हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं इसकी अभ्यस्त हूँ, भाई पहले भी बहुत Exercise करती थी, ऐसा कुछ नहीं है। इन्हीं दिनों में ही आपके सामने ही ये आदतें मैंने अपने अंदर डेवलप करी हैं। पहले मेरा फोकस है ना सिर्फ डाइट पर ज़्यादा रहता था। मुझे लगता था जो चीज़ 80% काम करती है तो उस पर ज़्यादा काम करो, 20% को छोड़ो, वॉक कर लिया बस। लेकिन हाँ अब यह है कि अब Exercise को भी अपना लिया है, तो देखते हैं इसका हमें और आगे क्या रिज़ल्ट मिलता है।
हम्म, Exercise तो हो गई है और बच्चे भी आ गए हैं। <laughs> ये देखिए यहाँ दिख रहा है, एक कैमरा बंद है लेकिन बाकी मेन, मेन तीन चालू हैं। बालकनी वाला बंद हो गया है, पता नहीं क्या है। मैं इसको इतना सही करा चुकी हूँ कि अब मेरा बिल्कुल भी मूड ही नहीं है। चलिए बच्चे आ गए हैं और आज हमें कहीं जाना भी है। चलो देखते हैं आगे का रूटीन क्या होता है। और इस समय मतलब बारह बजने ही वाले हैं, तो मैं अपना एक डाइट तैयार कर लेती हूँ, कुछ अच्छी ठोस, क्योंकि मेरे को जाना भी है इसलिए।
तो 12 बजे सबसे पहले मैंने तो ये फल खाए, एक एप्पल है और एक है नाशपाती, तो ये खाया। फिर इसके बाद मैं लग गई, अ, Sprouts इडली बनाने में। आपको पता ही है इतने Sprouts मेरे बचे हुए थे, तो फिर मैंने क्या करा, इन, इनको मैंने फ्रिज में रख दिया था वैसे, तो अब ये मैंने फ्रिज से निकाल लिया है, इनको मिक्सी के जार में डाल दिया और आइडिया से थोड़ी सी है ना सूजी ले ली। इसको मैं सूजी वाला सोच रही हूँ बना लूँ, वैसे तो बेसन वाला भी बना सकते हैं और सूजी वाला भी, तो मैंने सोचा आज सूजी वाला ही करते हैं, बेसन का चीला तो एक बार खा ही चुकी हूँ। तो सूजी मिला दी, थोड़ा सा इसमें अदरक डाल दिया और हरी मिर्च डाल दी, ये थोड़ा सा दही डाल दिया, थोड़ा सा पानी भी डाल दिया बस, और हाँ ये थोड़ा नमक डाल के फिर इसको मिक्सी में अच्छी तरीके से इसका पेस्ट तैयार कर लिया। अब क्योंकि इसमें सूजी भी डली हुई थी तो फिर मैंने सोचा थोड़ी देर इसको ढक करके रख देती हूँ पाँच दस मिनट। तो उतनी देर में फिर मैंने बना ली चटनी। चटनी सोच रही थी हरे धनिया की बना लेती हूँ, वो रखा था, तो हरा धनिया, हरी मिर्ची, थोड़ा सा लहसुन ले लिया है, थोड़ा नमक ले लिया है, थोड़ा सा पानी डाल दिया। और फिर इसको जब चला लिया ना, फिर याद आया कि अरे यार टमाटर तो डाला ही नहीं, फिर इसके अंदर थोड़ा टमाटर एक डाल के फिर इसको पीस लिया है, तब जाके थोड़ी सी गाढ़ी हुई वो। और इसमें मैंने ये थोड़ा सा सोडा डाल दिया है, घोल हमारा तैयार है ये इडली के लिए। तो ये फिर मैंने इन सांचों में रख दिया थोड़ा थोड़ा सभी में। अब देखते हैं कि ये कैसे बनती है, कैसी लगती है। तो ये देखिए ये हमारी Sprouts इडली तैयार हो गई है। और ये थोड़ी मतलब है ना उतनी वैसी चिकनी सी नहीं बनी है जैसे चावल की बनती है, लेकिन ओवरऑल वैसे काफ़ी अच्छी बनी थी। तो फिर ठीक एक बजे मैंने ये अपना इडली वाला ये लंच कर लिया। उसके बाद मैं निकल गई थी और जहाँ मेरा काम था वहाँ मम्मी का भी घर था, तो मैं मम्मी डैडी से भी मिली और मिली अपने मिट्ठू से। मिट्ठू तो बस मेरे को देखते ही चालू हो जाता है।
पोज दे रहा है।
हाँ मिट्ठू,
समझ गया, फोटोग्राफी हो रही है,
हाँ कहाँ जा रही हो?
दिखा रहा है चढ़ के, मैं चढ़ भी जाता हूँ।
अच्छा बहुत बहुत बढ़िया।
ये हाँ हाँ ये
और मिट्ठू ने पूरा शीशा जो गंदा करा हुआ है।
देख लो, साफ करती हूँ इसको हफ्ते में, अभी नहीं कर पाई हूँ आजकल मैं।
<laughs> हाँ ए है।
क्या पोज दे रहा है,
हम्म, लौट के बुद्धू घर को आए। घर पर आ गए थे हम लोग करीब साढ़े तीन बजे। फिर घर आते ही लगी कस के भूख। कहीं बाहर जाओ तो घर आओ तो तुरंत भूख लगती है, भले ही आधा घंटा पहले कुछ खा के गए हो। तो ज़्यादा कुछ नहीं, मैंने फिर वो इडली ही खाई, एक दो इडली और खा ली हैं। तो अभी तो फ़िलहाल मेरा पेट भर गया है। अब पाँच बजे के आसपास देखेंगे कि क्या खा सकते हैं <laughs> लास्ट जो भी है। तो अब मैं कर रही हूँ थोड़ी देर रेस्ट, फिर मिलूंगी आपसे शाम को।
तो रेस्ट मेरा हो चुका है, शाम का ये वक्त है, वही पाँच से छः के बीच का। तो मैंने ये थोड़ा पपीता ले लिया है, कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं और दो चम्मच डाल दिया है इसमें ये आ, ब्राउन शुगर। फिर बस सबसे पहले इसको मैंने पीस लिया है, ये तो अगर दूध मिला दो ना तो उतना अच्छा पीस नहीं पाता है। फिर ये एक कप दूध था, तो फिर ये मैंने इसमें मिला करके फिर इसे दोबारा से आ, मिक्सी में अच्छी तरीके से पीस लिया। मेरे पास एक कमेंट आई थी कि आप दूध मत छोड़िए, दूध को पीजिए। नहीं तो वैसे मैंने सोचा था कि इन चौदह दिनों में दूध का सेवन नहीं करूँगी, लेकिन उन्होंने बोला तो फिर मैंने सोचा लगो हाँ दूध में इतनी बुराई भी नहीं है, कभी कभार तो पी सकते हैं। तो फिर आज मैंने फिर ये दूध इसमें डाल ही दिया और ये शेक काफ़ी अच्छा बना था। तो देखिए अब ये शाम का टाइम हो गया है, सब कुछ काम करते निपटाते छः बज के तेईस मिनट हो गए हैं और फिर मैं निकल गई वॉक पे। और आज मैंने सोचा है कि कम से कम पाँच हज़ार स्टेप्स तो मैंने करने ही करने हैं, जो हो जाए चाहे वो थोड़ा अंधेरा ही क्यों ना हो जाए, क्योंकि आज निकलने में भी देर हो गई थी। देखिए कितना सुंदर है ना सनसेट हो रहा है, मतलब रोज़ शाम को मुझे सनसेट इतना प्यारा सा देखने को मिलता है। वैसे मन तो सूर्योदय देखने का भी करता है, लेकिन देखते हैं कब मिलता है हमें देखने के लिए। तो आज के स्टेप्स हो गए हैं पाँच हज़ार तीन सौ तिरसठ, नॉट बैड। तो बस फिर घर आई, घर आके वही काम में लग गई। इन लोगों के लिए खाना बनाया, दाल बनाई, थोड़ी सी सब्जी बनाई, थोड़ी क्या वो कच, वो केले लाए थे ना कच्चे वाले हरे से केले, तो वो इनका खाने का मन था, तो ये मैंने बना ली सब्जी। उसमें बन रहे हैं चावल।
कभी कभी मुझे लगता है अगर मैं वेट लॉस का रूटीन या फिर मतलब फिटनेस वाला रूटीन जो हेल्दी डाइट वगैरह ये सब जो भी अपना रही हूँ ना, घर के बाकी सदस्य भी वही सब करें और वही सब खाएं, पर ऐसा हो नहीं पाता है। अब देखो बाहर सब वो लोग खा रहे हैं और मैं यहाँ अंदर बैठी हूँ। हालांकि मेरा पेट अच्छी तरीके से भरा हुआ है, खाने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा है, लेकिन फिर भी ये स्थिति बड़ी अजीब होती है घर में <laughs> कि बाकी सबका रूटीन अलग चल रहा है और मैं अपना एक अलग ही बाजा बजा रही हूँ। चलो क्या कर सकते हैं, चौदह दिन अभी ये करके देखते हैं। वैसे तो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है इस लाइफस्टाइल में, क्योंकि एक हेल्दी वे में हम चल रहे हैं, जल्दी खा लेते हैं तो खाना भी आराम से पच जाता है, सुबह ऐसे भारीपन नहीं रहता या रात में भी भारीपन महसूस नहीं होता है, अच्छा सा रहता है।
और बाकी ओवरऑल आज का दिन देखें तो सब कुछ सही रहा। Exercise तो ज़्यादा लंबी नहीं हुई मेरे ख्याल से, थोड़ी देर Exercise हुई है बीस मिनट के आसपास, और वॉक अच्छी हो गई। हाँ, आज मैंने दो चक्कर लगा लिए ना, तो उससे मेरे वॉक के मतलब पाँच हज़ार स्टेप्स हो गए थे, तो मुझे बहुत सही लग रहा था। ये भी सही रहा। और आजकल जो भी मैं वो बनाती हूँ ना, जैसे कि उस दिन जैसे चने बनाए थे तो वो भी दो दिन चले, और ये Sprouts करे थे, मैं थोड़ा थोड़ा ही भिगोती हूँ, पता नहीं वो इतना ज़्यादा क्यों हो जाता है, वो भी मतलब दो दिन चले। कल भी बनाया मैंने, आज भी बनाया, और अभी पता है वो कुछ इडलियाँ अभी भी रखी हुई हैं। अब मैं सोच रही हूँ सुबह उसको फ्राई कर दूँगी, वैसे ही काट के मैंने उनको फ्रिज में रख दिया है, तो सुबह उसको फ्राई कर दूँगी तो ये खा लेंगे, ये हो सकता है। अभी उन्होंने चखा भी था तो कह रहे थे कि अच्छी बनी है। अलग सी हो जाती है, चावल वाले का अलग स्वाद रहता है और ये Sprouts वाली का अलग स्वाद रहता है। मैंने समझो ये फर्स्ट टाइम ही ट्राई करा है कि Sprouts की इडली कैसे बनेगी। तो चलिए इस ब्लॉग का फिर एंड करते हैं। ऐसा रहा मेरा दिन, ठीक ठीक गया है, बाकी देखते हैं आगे क्या होता है। ठीक है, फिर मिलूंगी आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए tata, bye bye and thanks for watching.